नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है। दोस्तों, भारत के लिए एक बहुत ही अच्छी खबर आ रही है इंडियन रेलवे की तरफ से। इंडियन रेलवे की तरफ से खबर ये है कि भारत में जो Vande Bharat Train है, इसने भारत की रे-, पूरी रेलवे को कायाकल्प कर दिया है इसने। अब तो भारत का जो स्थान है रेलवे के नज़रिए से बहुत ही ऊपर हो गया है विश्व के स्टैंडर्ड की तरह। अब दरअसल दोस्तों खबर क्या है पूरी, आइए समझाते हैं आपको विस्तार से। दोस्तों दरअसल भारत की जो Vande Bharat Train है, इसकी इंडिया में तो डिमांड खूब है ही है, इसे लोग पसंद कर ही रहे हैं। इसके साथ ही अब इसका एक्सपोर्ट भी होना स्टार्ट हो जाएगा बहुत ही जल्दी। बता दूं कि भारत अब कुछ देशों को इसको एक्सपोर्ट करने वाला है, उनसे भारत देश की बातचीत स्टार्ट हो गई है एक्सपोर्ट्स को लेकर के, कॉन्ट्रैक्ट को लेकर के। और वो कोई छोटे-मोटे कंट्री नहीं है, वो कंट्री है जैसे कि चिली और अर्जेंटीना और भी कुछ साउथ अमेरिकन कंट्रीज़ हैं जहाँ पे भारत की बात चल रही है। लेकिन भ-, सबसे पहले भारत ने इस बात जो स्टार्ट करनी शुरू करी है वो इन दोनों देशों से करी है। उसका रीज़न ये है कि इनकी बिल्कुल रेलवे की जो डिज़ाइन है और जो हमारे यहाँ रेलवे का स्ट्रक्चर है बिल्कुल मैच करता है काफ़ी हद तक, वैसा ही है। तो हमें Vande Bharat Train में कोई ज़्यादा म-, चेंजेस नहीं करने होंगे, सीधे यहाँ से हमारे जो बने बनाए कोचेस हैं ये वहाँ जाके इंस्टॉल कर देने हैं और वहाँ पे चलने लगेगी। इसलिए सबसे पहले स्टार्ट यहाँ से करी गई है। इसके अलावा बहुत से ऐसे देश हैं जहाँ पे हमें ऑर्डर मिलने वाले हैं और वहाँ पर कुछ कस्टमाइजेशन चाहिए होगी, वो उसको कुछ चेंजेस के साथ करना पड़ेगा वहाँ के हिसाब से। दरअसल द-, अब आपको बताता हूँ कि भारत में अब जो पटरियाँ बिछेंगी वो एक स्टैंडर्ड गेज होता है और एक नैरो गेज होता है, एक ब्रॉड गेज होता है। गेज उसे बोलते हैं जो पटरियों की दूरी होती है। भारत में जो पटरियाँ अभी यूज होती हैं मोस्टली वो ब्रॉड गेज की यूज होती है और नैरो गेज की यूज होती हैं। इन दोनों का मतलब ये होता है कि जो च-, चौदह सौ पैंतीस एम एम के बीच की, जो दोनों पटरियों के बीच की गैप चौदह सौ पैंतीस एम एम से ज़्यादा होता है उसको बोलते हैं ब्रॉड गेज, और जो उससे कम होता है चौदह सौ पैंतीस एम एम से कम होता है उसको बोलते हैं नैरो गेज। और एक होता है स्टैंडर्ड गेज जो बिल्कुल चौदह सौ पैंतीस एम एम की ही दूरी होती है दोनों पटरियों के बीच की, इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड गेज। तो विश्व के जो सिक्सटी परसेंट देश हैं वो स्टैंडर्ड गेज पे ही काम करते हैं, मतलब कि उनके यहाँ जो रेल चल रही है वो चौदह सौ पैंतीस एम एम की जो गैप है पटरियों की उस पर ही ट्रेन चल रही है। तो भारत के जो रेलवे मिनिस्टर हैं अश्विनी वैष्णव जी, इन्होंने चेन्नई में जाकर के ये एक ऐलान कर दिया है कि अब हम भारत के जो कोचेस बनेंगे और जो पटरियां बनेंगी वो स्टैंडर्ड गेज के ही हिसाब से ही बनेंगी, जिससे हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर पाएँ। अब आपको बता दें कि ये जो हमें ऑर्डर मिल रहे हैं इनसे अर-, चिली और अर्जेंटीना से जो बात हो रही, इसके अलावा, अ, मोजाम्बिक और बांग्लादेश को हम एक्सपोर्ट करने वाले हैं। ये एक्सपोर्ट दरअसल मोजाम्बिक को तो हम करीब तीन सौ करोड़ रुपए का एक्सपोर्ट करेंगे, लोकोमोटिव, अ, इ-, इ-, कोचेस हम सारे इनको, अ, एक्सपोर्ट करेंगे, और बांग्लादेश को करीब दो सौ कोचेस एक्सपोर्ट करने हैं। उसकी जो कॉस्ट, उसके जो, अ, रुपए का कॉन्ट्रैक्ट है वो करीब साढ़े आठ सौ करोड़ से लेकर नौ सौ करोड़ के बीच का है। इसके अलावा भी कुछ देश है जहाँ पे हमें देना है, जैसे कि वियतनाम, लाओस, नेपाल, यहाँ पर भी हमको देने हैं। और हमारे और भी कुछ कंट्रीज़ में बातचीत चल रही है जहाँ पे हमें देना है। अब आपको बता दें कि लोकोमोटिव और वंदे भारत में फ़र्क क्या है। दरअसल दरअसल इन दोनों में फ़र्क ये है कि जो Vande Bharat Train है इसमें जो कोचेस होते हैं यानी कि ट्रेन के जो डिब्बे होते हैं ये एक दूसरे से बिल्कुल जुड़े हुए होते हैं, पूरी ट्रेन एक साथ जुड़ी हुई होती है। और जो दूसरी ट्रेन होती है लोकोमोटिव, इसमें एक दूसरे से डिब्बे जोड़े जाते हैं, दोनों डिब्बों के बीच में गैप होता है, उनको एक से दूसरे पे कनेक्ट करते हैं। और वंदे भारत में कनेक्ट नहीं होता है, वो पूरी ट्रेन जुड़ी होती है। और ये Vande Bharat train engineless train है और इसमें एक ये फ़ायदा होता है कि ये एकदम से अपनी स्पीड को पकड़ लेती है और एकदम से अपने आप को रोक भी लेती है और ये स्पीड बहुत जल्दी इसमें आ जाती है। सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज़्यादा सेफ ट्रेन है और स्पीड तो इसमें देखने को मिलती है, जिसकी वजह से बाहर बाहर के लोग इसको पसंद कर रहे हैं। और भारत में भी इंडिया के लोगों का इसमें एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है। दरअसल ये 2019 में भारत में आ, आ चुकी थी। और एक सबसे अच्छी खास बात यह है कि ये पूरी तरह से इंडिया की बनी हुई ट्रेन है वंदे भारत, और इसको मतलब चलते हुए पाँच साल भी हो गए। इसका मतलब हमारा एक्सपीरियंस भी समझ में आ गया है, हमारी टेक्नोलॉजी भी हमें देखने को मिल रही ठीक है, क्योंकि इसके कोई एक्सीडेंट वगैरह ऐसा कुछ सुनने में आया नहीं है अभी तक। अब इसके बाद जो भारत की अब नई प्लानिंग है जो लाने की, वो अमृत ट्रेन है, ये Vande Bharat Train है। अब एक हज़ार अमृत ट्रेन अब बहुत ही जल्दी बनने वाली है, उस वो इससे भी अच्छी होंगी, वंदे भारत से भी अच्छी होंगी। ये हमारे अभी जो प्रोजेक्ट है पाइपलाइन में। अब दोस्तों दोस्तों इससे रिलेटेड और भी कोई अपडेटेड न्यूज आती है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you.